पूर्वाई चलेगी प्रदेश में पूर्वा हवा का दौर शुरू होने से लोगों को गिरते पारी से राहत मिलने के आसार है मौसम विभाग के मुताबिक शनिवार से पारा क्रमिक रूप से चड़ सकता है हालाकि ये राहत दो दिन तक ही रहने के आसार है इसके बाद फिर से बादल और बारिश के पुर्वानुमान जताई जा रहे है अच्छे कुमार कैटरिना कैफ अनिल कपूर और नाना पार्टिकर की कॉमेडी फिल्म वेलकम सुपर हिट साबित हुई थे जिसमें नाना पार्टिकर और अनिल कपूर के साथ जॉन अबराहम थे अब Welcome 3 की भी घोशना हो चुकी है निर्माता फिरोज नाडिया धवाला ने अपनी Welcome फ्रेंचाइजी की तीसरी किस्त की घोशना की है तब से फैंस इसके लिए बेहत उत्साहित है वही अब फिल्म की शुटिंग से जुड़ा अपडेट सामने आया है उत्रप्रदेश की बागपत जनपत में शादी समारव में पहुँचे साक्षी महाराज ने जैंद चौधरी के भाजपा में जाने को लेकर कहा कि गडबंदन से जैंद चौधरी को अमरित में लेगा उने कहा कि जनता राष्टेवाद के राष्टे पर चल पड़ी है कि सानों के मसीहा चौधरी चरण सिंग को भारत रतन मिलने से जाटो को ही नहीं बलकी संपूर्ण की सानों पर प्रभाव होगा इसका परिणाम यह होगा कि पश्चिम की सभी सीड दोनों गडबंदन जीतेंगे लोगसभा चुनाफ सी पहले प्रधान मंदरी नरी नर्मोदी ने पूर्व प्रधान मंदरी चौधी चरण सिंग को भारत रतन देने की गोशना कर भाजपा वरास्टे लोगदल के गडबंदन की पटकत्था लिख दी है दादा जी को भारत रतन मिलने की गोशना के बाद जैन्त चौधरी ने भी दिल जीत लिया के संदेश के साथ एंडिये गडबंदन का एलान कर दिया परिवहन राज्यमंत्री दयाशंकर सिंग ने यूपी विधान सबह में का कि सावजनिक वहानों से दुरघटना में म्रत्यु या घायल होने पर मिलने वाली मुआपजा राशी को कई गुना बढ़ाया जाएगा सपा विधायक इंजीनियर सचिन यादो और पिंकी यादो के सवाल के जवाब में दयाशंकर सिंग ने बताया कि सावजनिक वहान से दुरघटना में मृत्यु होने पर बस यात्री को 40,000 रुपे और अन्यम्रत्त को 10,000 रुपे मुआपजा राशी दी जाती है 1996 के बाट से इस राशी को नहीं बढ़ाया गया है भाजपा की प्रदेश अद्यक्ष भुपेंदर सिंग चौधरी ने पूर्व प्रधान मंतरी चौधरी चरण सिंग को भारत रत्न देने के फैसले का स्वागत के और कहा कि प्यम मोदी ने सावित कर दिया है कि एक गरीब का बेटा भी प्यम बनने परदेश के अर्थवावस्था को आगे ले जा सकता है लोगसबाद चुनाफ से पहले देश पिनागिता अधीनियम लागू हो जाएगा केंद्र एक ग्रह मंत्री अमिशान इशनिवार को दावा किया कि आगामी लोगसबाद चुनाफ में भारती जनता पार्टी को 370 सीट एवं उसके नैतरतुव वाले राष्ट के जनतांत्री गडबंदन को 400 से अधिक सीट मिलेंगी इसके साथ ही केंद्र में लगातार तीसी बार प्रधान मंत्री नरिदन मोदी के नैतरतुव में सरकार बनेगी बहुजन समाज पार्टी की राष्टी अध्यक्ष एवं पूर्व मुखे मंत्री मायावती ने कहा कि भाजपा सरकार द्वारा जिन भी हस्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है उनका स्वागत है लेकिन इस मामले में खासकर दलित हस्तियों का तेरसकार एवं उपैक्षा करना उचित नहीं है सरकार को इस ओर भी ध्यान देना चाहिए मौनिया मवस्या पर प्रयाग राज में स्नान के बाज श्रधालों का रेला रामनगरी में उमट पड़ा घाट से लेकर मट मंदिर और गलियां शनिवाद को भक्तों से भरी नजर आई अचानक उम्री भीड से ववस्थाएं दोस्त हो गई भारी भीड को देखते वे रामनगरी में यातायात प्रतिबंधित कर दिया गया है राम जन्म भूमी पत पर भक्तों का रेला लगा हुआ है श्रधालों के सामान रखने वाद जांच करने की ववस्था भी भारी भीड के चलते फेल हो गई लोगसभा चुनाफ की तैयारी में जुटी भाजपा की नजर पिछले पांच साल में पश्यमित्र प्रदेश में हुए सियासी नुकसान की भरपाई पर है लोगसभा चुनाफ 2019 और उसके बाद विधान सभा चुनाफ दवजल 22 में भाजपा को जाट मुस्लिम बहुलता वाली सीटों पर नुकसान उठाना पड़ा था रालोत के साथ गडबंदन से जाटों के साथ मुस्लिम वोट हांसिल करने की जुगत भी लगाई जा रही है हाना कि ये तो नतीजे ही बताएंगे कि गडबंदन का प्रियोग कितना सफल रहा इन खबरों में बस इतना ही बने रहे हमारी साथ